सब्सक्राइब कर लिजे वीडियो एक नंबर है तो लाइक कर लिजे पुराने वाले जो भीवर्स है उनसे तो अनुरोध है कर लिजे और अपने दोस्तों के भी सेर किजे बताईये लोगों को बीवांग कर इसका इसका या उसके हर का मतलब उसकी या उसके हिं का मतलब उसको या उसे है थोड़ समझने का गोशिस कीजिए का धैर यसे थोड़े देखेगा है हिस मेंस देखे थोड़ सा ध्यान देजे हिस का मतलब उसका हर मेंस उसकी हम मेंस उसको बस इतना याद रखे है आण मा की यह दो बर फिर वीडियो को देखेगा तो सब याद हो जाएगा। But main thing is, उसका, उसकी, उसको, his, her, him, okay? चले देखते हैं कि इसको use कैसे करना है? Use का आप करना है, my friends, जैसे कि अगर आप his use कर रहे हैं, तो जितने भी male है न, पुरुष के लिए आप his का प्रयोग करेंगे. फीमेल के लिए her का प्रयोग करेंगे, और male के लिए ही him का प्रयोग करेंगे. Means, her का प्रयोग जो है, सिर्फ और सिर्फ female के लिए होता है, बाकि his और him जो है, उनका प्रयोग सिर्फ और सिर्फ male यानि की पुरुष के लिए. चलिए आगे बढ़ते हैं, देखे हैं, तो टेक्निकली समझते हैं, तो यह तीन तरह के महतपूर्ण केस होते हैं, subjective case, objective case, positive case, यानि के subject, object और positive, subject जो है, वो basically sentence के सुरू में यूज़ होता है, object sentence के last में आता है, object जो है, वो sentence के last में लिए पुज़ेसिव जो है, वो मालिका मालिकाना हक, ownership दिखाने के लिए पुज़ेसिव का यूज़ होता है, ठीक है, समझी का, अभी फिलाल थोड़ा सा 2-5 सेकेंड के लिए आप subject, object और positive को समझ लेजिए, subject sentence के सुरू में मिलेगा, object sentence के अंत में, positive, मालिकाना हक या ownership है, या मेरा है, या तेरा है, या दिखाने क के लिए पुज़ेसिव का यूज़ होता है, तो ही का, ही का, जो object है, वो हिम होता है, और positive हिस होता है, सी का object हर, और positive भी हर ही होता है, ठीक है, ये difference है, ठीक है, जिन लोगों को ये चीज़ नहीं समझ माया है, उनको मैं और detail में समझाता हूँ, हिस का प्रियोग उसका के लिए यूज़ करेंगे, और मालिकाना हक दिखाने के लिए पुरुष के लिए यूज़ करेंगे, मेल के लिए, हिस का मतलब उसका, मालिकाना हक दिखाने के लिए प्रियोग करेंगे, तथा मेल, यानि सिर्फ पुरुष के लिए यूज़ करेंग तो वह उसकी कार है, किसकी कार है, कोई आदमी का, जैसे की, हो सकता वो मोहन हो, हो सकता वो सोहन हो, हो सकता वो रोहन हो, हो सकता वो ही हो, है न, वह उसकी कार है, that is his कार, यह किसी सीता, गीता, रिता की नहीं है, किसी मेल का है, कार, वह उसकी कार है, clear है, His shoes are brown His shoes are brown उसके जूते भुरे रंगे हैं तो इसका मतलब किसी लड़का जो है कोई लड़का कोई आदमी का जो जूता है वो हरे रंगा है इसलिए His का प्रयोग करेंगे है ना तो His का प्रयोग पुरुस पधान के लिए यूस करेंगे मालिकाना हग दिखाने के लिए मालिकाना हग कैसे है अब जिसकी वह उसका कार है मतलब उसका कार का जो मालिकाना हग है वो उसी बंदे का है उसी परसन का है उसके जूते भुरे रंगे है इसमीन कि वो जो बंदा है वो जो इंसान है, उस जूते पर मालिकाना हग तो उसका है, उसका जूता मैं तो नहीं पहन सकता, या कोई और तो नहीं ले सकता, या कोई और तो दावा नहीं कर सकता, तो वो उसका खरीदा हुआ है, उसका मालिकाना हग है उस पे, clear है, है ना, तो उसका मतलब जो यूज करे कि यह किसी सीता गीता रीता की कार है कोई महिला की कार है किसी पुरुस का कार नहीं हो सकता पुरुस के लिए हर का प्रयोग नहीं करते हैं हर्सूज और ब्राउन उसके जूते बुरे रंक है हिंदी मिनिंग होई है लेकिन यह किसी लड़की का बिलॉंग करता वो जो जूता का जो जूते पर मालिकाना हग जो है वो किसी लड़की का किसी औरत का किसी महिला का है किसी इस्तरी जाती का है क्लियर है आगे बढ़ते हैं Him जो है उसका मतलब उसे होता है और यह sentence के अंत में object की तरह आता है और इसका परियुक सिर्फ और सिर्फ male के लिए अथार पुरुष जाती के लिए करेंगे I do not know him, मैं उसे नहीं जानता यह देखे Him जो है sentence के last में दिखा आपको I do not know him, मैं उसे नहीं जानता She married him, उसने उससे साधी कर लिए देखे Him जो है sentence के last में दिखा और meaning क्या आया है उससे, उसे यह meaning आया, clear है? तो यही basic difference है चलिए और फिर से मैं सब को sum up करता हूँ His का मतलब उसका, हर का मतलब उसकी, clear है? His जो है, वो male के लिए use होगा हर जो है, वो female के लिए use होगा और यह मालिकाना हग को दिखाने के लिए इसका प्रियोग होता है मालिकाना हग, ownership, मतलब उसको, उसका चीज है उससे वो belong करता है, clear है? Him का प्रियोग, उसे के लिए sense में use करेंगे यह पुरुस जातिक लिए use होगा और यह object की तरह काम करेगा अर्थात sentence के last में मिलेगा आपको clear है? उमीद कर तो हम वीडियोग को पसंद आए, thank you so much for watching और यह जो सभी आपके doubts हैं, वो सभी doubts आपके clear हो गया है बने देगा बीवेंगे साथ बीविओ बीवेंगे, inspiring lives through knowledge, all the best!